ओहो दो सो WITCHER के फैन हो इसलिए इस वीडियो पे टैप किया ना, वेल डन, अच्छा किया, मजा आने वाला है, बस देखते जाओ। और वैसे भी मजा आए भी क्यों ना, क्योंकि WITCHER सीजन 3 का ट्रेलर आ चुका है। एंड बाय the way मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारे फेवरेट सुपरमैन यानी कि हेनरी कैविल वाले गेराल्ट का ये सीजन आखिरी सीजन होने वाला है, तो इसीलिए ये हम सभी फैन के लिए स्पेशल भी है। और मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को WITCHER के बारे में कोई क्लोज या ओरिजिन स्टोरी प्लॉट बताने की जरूरत है। और दो सुपरहिट सीजन पूरे हो जाने के बाद भी अगर आप लोग WITCHER के बारे में कुछ खास नहीं जानते तो शॉर्ट में ये समझ लो कि अगर आप लोग ब्रूटल और ब्लडी एक्शन के फैन हो तो बस इतना समझ लो कि ये WITCHER साला बहुत ही बवाल चीज है भाई, पूरा सिस्टम हिला देता है माँ कसम। तो इसीलिए बेटा मैं तो तुम लोगों को यही सलाह दूंगा कि जाके पिछले दो सीजन देख लो ताकि तुम लोग आने वाले सीजन के लिए कस के पकड़ के तैयार होके उसके मजे ले सको। अबे साला मोबाइल पकड़ के तैयार रहने के लिए बोल रहा हूँ ताकि आने वाले सीजन के अच्छे से मजे ले सको। हपसी साला भक्त। बाय the way Geralt को देख के एक बार फिर से फील हो रहा है कि ये बंदा बहुत ही ज्यादा कूल है। देख के लगता है कि बंदे की पर्सनालिटी में दम है भाई, अच्छे अच्छे की गाना फाड़ देगा। और फाड़ने फड़वाने से याद आया कि हमें इस सीरीज में जितने भी तरह के क्रिएचर दिखाए जाते हैं वो बहुत ही ज्यादा सॉलिड लगते हैं। इन गंदे शकल वाले राक्षसों को देख के तो गूजबम्स आ जाते हैं, गूजबम्स। लेकिन क्या फायदा, एट the and सालों को गेराल्ट के हाथों मरना ही तो है। एंड अगेन मरने मारने से याद आया कि गेराल्ट जिस बच्ची को प्रोटेक्ट कर रहा है इन असुरों से, उसे देख के लगता है कि कुछ तो गड़बड़ है। और पिछली बार की ही तरह इस बार भी ये स्टोरी में बहुत ही बड़ा एक प्लॉट ट्विस्ट लाएगी जिसे देखने में ऑब्वियसली मजा आएगा ही। बट एक चीज है जिसे देखने में बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा, उल्टा रोना ही आ जाएगा, अपने गेराल्ट की मौत। क्योंकि जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया कि हेनरी कैविल ने कंफर्म कर दिया है कि ये उनका आखिरी सीजन है, तो इसीलिए मेकर्स ने कुछ ना कुछ जबरदस्त जरूर सोचा होगा ताकि वो हेनरी कैविल वाले गेराल्ट को फाइनल सेटिस्फाइंग एंडिंग दे सके। और इस सीरीज में भी कुछ ऐसे सीक्वेंस है और डायलॉग्स है जिसे सुन के देख के लगता है कि हाँ भाई खत्म, टाटा बाय बाय। अब अपने गुरु का मरना तो तय है, लेकिन बस इनके मौत को ये लोग मजाक ना बना दे। अगर किसी लेजेंड की मौत से उनके फैंस के आंखों में आंसू ना आए तो फिर वो मौत ही क्या। लेकिन ये सभी चीजें तो क्रिएटर्स के हाथों में है, जो भी मरने मारने वाली चीजें हैं वो सब तो वही लोग करेंगे। बस एक चीज है जो आप लोग कर सकते हैं वो है कमेंट सेक्शन में ये बताओ कि आप लोग कितना ज्यादा एक्साइटेड हो WITCHER सीजन 3 के लिए। और तब तक के लिए देखते रहिए nati GameZ. बोले तो धन्यवाद दोस्तों।
Nati, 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 Hello nati Nati.
हाय nati, यो nati, nati।
और nati बेटा।
nati।